दोस्तों IDFC first bank ऐसा बैंक है जो अगर एक बार आपका एप्लीकेशन अगर डिक्लाइन हो गया फिर आपका जल्दी कार्ड अप्रूव नहीं करता है। बट ऐसा हुआ है कि एप्लीकेशन डिक्लाइन हुआ, चार मंथ पहले कार्ड अप्लाई किया गया और डिक्लाइन हो जाने के बाद ऑटोमेटिक बैंक ने सामने से कॉल करके प्रे अप्रूव ऑफर दिया। तो आज इस वीडियो में आपको सब कुछ दिखाने वाले हैं। मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करके सपोर्ट कर देना और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब के बेल आइकन को ऑन कर देना। आप लोग साइड में देख सकते हैं कि IDFC first bank का जो अप्रूव हुआ है उसका मैसेज स्क्रीनशॉट में आपको शेयर कर रहा हूं। हमारे व्यूवर्स का हमारे पास मेल आया कि सर हमने कार्ड अप्लाई किया था और मेरा कार्ड डिक्लाइन हो गया था, बैंक ने खुद ही हमें सामने से कॉल करके प्रे अप्रूव ऑफर दे दिया। दोस्तों ऐसा कैसे होता है? दोस्तों यहाँ पे इन्होंने अपनी बातें बयां की है कि मेरा सिविल स्कोर इतना है। सोचिए कि मैं हर वीडियो में आप लोग को बोलता हूँ कि सिविल स्कोर बना के रखिए, कार्ड आपको जरूर मिलेगा। काफ़ी लोग बोलते हैं कि सेम टॉपिक आप वीडियो लाते हो। भाई मैं सेम टॉपिक नहीं लाता हूँ, मेरा वीडियो का सिस्टम सेम रहता है बट काम अलग अलग होता है। काफ़ी लोग बोलते हैं कि आप जो वीडियो में बताते हो कि लो सिविल स्कोर पे कार्ड मिल गया या मात्र तीन घंटे में कार्ड अप्रूव हो गया, ऐसे वैसे लोग कमेंट करते हैं। तो मेरे भाई अगर जो लोग ऐसा सवाल पूछते हैं मैं उनको एक ही बात कहना चाहूँगा, मैं कभी गलत चीज़ें आप लोग के सामने बयान नहीं करता हूँ। अभी मैं आपको स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूँ, मैसेज दिखा रहा हूँ, क्या ये फेक है? फेक नहीं है। और इसके बाद लोगों का मेरे पास खुद ही मेल आते हैं। और ऐसे ही एक वीडियो में बनाया था एसबीआई बैंक के ऊपर, जो कि उसमें सामने वाले को दस लाख लिमिट मिल गई थी और छः लाख अलग से मिल गया, बारह लाख के समथिंग मुझे थोड़ा से याद नहीं आ रहा है, दस लाख के ऊपर लिमिट था। अब यहाँ पे <clears throat> काफ़ी लोगों ने उल्टे पुल्टे कमेंट किए कि भैया एसबीआई कार्ड में इतना लिमिट कैसे मिल सकता है। मैंने उस भाई से संपर्क किया, उसने हमको बैंक स्टेटमेंट शेयर किया और मैंने उसका वीडियो प्रूफ के साथ बनाया, दिखाया कि देखो भाई मैं गलत नहीं हूँ और जो अपना डिटेल्स को भेजा है वो भी गलत नहीं है। सबकी बोलती बंद हो गई। मेरे चैनल पे वो वीडियो पड़ा, आप देख सकते हैं कि एक भाई को एसबीआई में दो ही क्रेडिट कार्ड अलग अलग लिमिट के साथ मिला, वो भी 10 से 15 लाख के समथिंग लिमिट मिली थी। उसका मैंने प्रूफ भी दिखाया था और वो भाई को ओनली सिविल बेस पे मिला था। दोस्तों होता है, मैं आपको बता दूं कि होता है। देखो काफ़ी लोग बोलते हैं हमारा तो सिविल हाई है, हमारा सब कुछ सही है, बैंक हमारा डिक्लाइन कर दिया। दोस्तों बैंक है, ये बैंक डिसाइड करेगा, हम और आप कुछ नहीं है। बैंक का पैसा है, बैंक चेक करेगा, रिकॉर्ड से होगा तो बैंक आपको कार्ड देगा। तो IDFC first bank सबसे अलग बैंक है। तो आप भी अगर IDFC first bank card अगर आप लेना चाहते हैं तो आप अप्लाई करके छोड़ दें और किसी अदर कंपनी से कोई मोबाइल फाइनेंस करवा के टाइम से ई पे करें, ऑटोमेटिक आपको ऑफर आने का चांस रहेगा। जब एक बार आप कार्ड अप्लाई करते हो, जब डिक्लाइन होता है तो आपका जो डिटेल्स का बैंक के पास ही रहता है और बैंक उसको रिव्यू करता रहता है। ऐसा नहीं है कि आपका डिक्लाइन हो गया तो बैंक अभी चेक नहीं करेगा, रिव्यू बैंक करेगा। बैंक जो है आपका ओल्ड एप्लीकेशन न्यू एप्लीकेशन दोनों को देखता है, कितना कितना रिव्यू है क्या है, उस बिहाफ पे ऑफर आता है। तो आप ऐसा कर सकते हैं <clears throat> अगर आप IDFC first bank credit card लेना चाहते हैं तो। बाकी बैंक तो ठीक ठाक है और इनकी सर्विस अलग है। कोटक महिंद्रा बैंक की भी जल्दी लिमिट नहीं मिलता है, जल्दी अप्रूव नहीं होता है। अगर मिलता है तो लिमिट भी यहाँ पे आप लोग को मैंने दिखाया हूँ, साइड में देखा आप लोग ने, लिमिट भी उतनी हाई नहीं है, तीस हज़ार प्लस है, ठीक ठाक है। ऑटोमेटिक इंक्रीज होने का भी चांस रहेगा। तो आप बताना कि आपको क्या डिक्लाइन होने के बाद कार्ड कभी अप्रूव हुआ था, अपनी राय कमेंट में ज़रूर देना। और मैं एक रिक्वेस्ट आपको सामने से करूंगा, जितना हो सके मोबाइल एप्लीकेशन से दूर रहें, या सिविल बर्बाद कर रहे हैं। मेरे पास रोज़ के इतने सारे मेल आते हैं कि भैया मेरा सिविल ख़राब हो गया, धनी ने ख़राब कर दिया, एम पॉकेट ने ख़राब कर दिया, मैं कंपनी का नाम नहीं बता पाऊँगा, इतने लोगों ने ख़राब कर दिया। तो मैं बार बार मना करता हूँ, फिर लोग गलती करते हैं। सो प्लीज़ आप लोग सावधान रहें, सिविल स्कोर बचाइए, आपको जरूर कार्ड मिलेगा, यकीन मानिए, ये मेरा विश्वास कीजिए। वीडियो कैसा लगा, वीडियो को लाइक करना, दोस्तों में शेयर कर देना, मन में कोई भी सवाल है तो कमेंट कर देना। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।